हेलो एवरीवन, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ फ्यूचर्स की अपडेट पे लेके। मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक लॉस जो मुझे कल रात को हुआ था फ्यूचर्स में, and I want to tell you guys कि स्टॉप लॉस का इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है फ्यूचर्स में उस लॉस के थ्रू। तो ये एक टीचिंग मोमेंट होगा, लर्न फ्रॉम माई मिस्टेक्स, मतलब मेरी मिस्टेक्स, वैसे मिस्टेक तो नहीं थी, मतलब लर्न फ्रॉम जो मेरे साथ बुरा हुआ उससे तुम लोग क्या सीख सकते हो। तो कल रात को मैंने AXS का एक ट्रेड पोस्ट किया था अपने Telegram Channel पे कि मैं ये ट्रेड लेना चाह रहा हूँ, एंड वहाँ पे stop loss and take profits मैंने आपको बताए थे। तो वहाँ के हिसाब से एक ट्रेड हमने लिया था। तो वो ट्रेड कुछ इस प्रकार से मैंने पोस्ट किया था कि इस स्टॉप लॉस पे एंड इस टेक प्रॉफिट पे आप रखो, एंड यहाँ पे आपकी एंट्री है 17.902 पे, एंड वहाँ से I was pretty sure कि ये नीचे जाने वाला है। ऑलरेडी 16% रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हो गया था मेरा, एंड मैंने सोचा चलो इसको रात के लिए छोड़ देते हैं, not following my 11% take profit rule. तो बहुत ज़्यादा चांसेस थे, ऑलमोस्ट ना के बराबर चांसेस थे कि यहाँ से ये 19.7 पहुँच पाएगा 17.9 से। तो चलो मैं बताता हूँ मुझे ऐसा क्यों लगा। तो 17.9 राइट अराउंड दिस पॉइंट था, एंड मेरा जो यहाँ पे स्टॉप लॉस अगर आप देखोगे तो दैट इज़ 19.7। तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस था 17.9 पे हमारी एंट्री थी, एंड यहाँ पे हमारी एंट्री थी, एंड हमारा स्टॉप लॉस था यहाँ पे 19.7 पे, जो कि इनके सारे के सारे रेजिस्टेंस के उस पार था। बट हमने रात को देखा कि एक बहुत बड़ा पंप आया इस पर, एंड ऑलमोस्ट मेरी पोजीशन लिक्विडेट हो जाती है अगर मैं स्टॉप लॉस नहीं रखता। तो आप देख सकते हो कि यहाँ से कितना बड़ा डिफरेंस बना, एंड यहाँ पे मैंने लॉस लिया। तो यहाँ पे वो लॉस हमारा बना अच्छा खासा, आप देख सकते हो 9.6% का बूस्ट आया मेरे जो स्टॉप लॉस है उस तक पहुँचने तक। एंड ओवरऑल जो बूस्ट आया इसके प्राइस में वो राइट अराउंड 16% था, वो भी दो कैंडल्स में ही। तो ये बहुत बड़ा पंप था, एंड ये बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलता है बाइनेंस में। वहाँ पे बाइनेंस हमारी जो शॉर्ट पोजीशंस है लिक्विडेट करने के लिए ऐसे फेक पंप्स लाता है, ऐसा सुना गया है, काफ़ी बार लोग कहते हैं कि हाँ ऐसा होता है। ऊपर से ये एक बहुत हार्ड रेजिस्टेंस था जो आप देख सकते हो नहीं ब्रेक हुआ था पूरे दिन, एंड यहाँ पे ये अच्छे से सेट हो गया था। तो यहाँ के अराउंड हमने ट्रेड लिया था एंड हमें लॉस हुआ यहाँ पे। तो ये एक इंपॉर्टेंस आपकी आपको बताऊंगा मैं स्टॉप लॉस की। यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया एंड ये लॉस मेरा कैलकुलेटेड था, ये लॉस मैं ले सकता था एंड मैंने वो बेयर करा। एंड उसके बाद हमने देखा था कि मैंने ट्विटर पे इसकी एक अपडेट दी थी, एंड मैंने वापस से अपना जो टीए है वो यूज़ करके इस लॉस को रिकवर तो कर दिया था। एंड यहाँ पे मैंने ये वाला जो ट्वीट पोस्ट किया था, उसके बाद मैंने आठ लाइक ये वाला ट्वीट मैंने पोस्ट किया था सुबह अराउंड छः बजे सिक्स ए एम पे एंड आठ घंटे पहले मैंने ये लॉस अपना ए एक्स एस से ही रिकवर कर लिया। तो ए एक्स एस से मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट वो सारा लॉस रिकवर कर लिया है एंड इसकी के बाद मैंने एक और एंट्री ली जो कि हमारे स्टॉप लॉस ब्रेक पे ली थी अराउंड दिस पॉइंट एंड यहाँ से हमने नीचे इसको दोबारा से इसको लेके एंड उसको भी हमने फिर अपने टोटल प्रॉफिट में ऐड किया। तो लॉस हमारा पूरा रिकवर हो गया स्मार्ट हमारे मूव्स के कारण। जो हमारा लाइन है ट्रेंड लाइन, जो हमारा यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस लाइन है, उसको यूज़ करके हमने आराम से यहाँ पे शॉर्ट पोजीशंस ली और अपना लॉस रिकवर किया। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंस बताना चाहूँगा स्टॉप लॉस की, क्योंकि काफ़ी लोग नहीं लगा रहे हैं स्टॉप लॉस की। हम अपनी लिक्विडेशन पोजीशन तक वेट करेंगे एंड वहाँ पे तक पहुँचना बहुत मुश्किल है, लेकिन मत करो ऐसा। स्टॉप लॉस लगाओ, अपना लॉस डिसाइड करो कितना आप अफोर्ड कर सकते हो, उस हिसाब से आप ट्रेड लो। प्लीज़ डोंट डू इट ऐसे ही बिना स्टॉप लॉस के। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टॉप लॉस, स्पेशली फ्यूचर्स में। स्पॉट में आप फिर भी आपको सेकंड चांस मिल सकता है, लेकिन फ्यूचर्स में नहीं मिलता है। प्लीज़ फॉलो दैट। और हम इथीरियम पे भी अपडेट देना चाहेंगे कि हमारे जो डॉटेड लाइन्स हैं इसको मैं ड्रॉ करता हूँ शॉर्ट्स के लिए, फ्यूचर ट्रेड्स के लिए। एंड आप देख सकते हो इनके ब्रेक्स पे हमने अच्छा खासा ट्रेड लिया था एंड पोस्ट भी किया हमने अपने Telegram Channel पे। Telegram Channel पे हमने यहाँ पोस्ट भी किया है कि यहाँ से हमने ट्रेड लिया एंड अच्छा खासा हमने प्रॉफिट अर्न किया। तो please use those these dotted lines to take trades. अगर आप मेरे चार्ट यूज़ कर रहे हो, अपना रिस्क मैनेजमेंट खुद करो, ठीक है। I am not responsible for your losses and अच्छे से आप स्टॉप लॉस लगाना सीखो, तभी आप फ्यूचर्स में ट्रेड करो, क्योंकि स्टॉप लॉस के बिना फ्यूचर्स ट्रेड करना बहुत ज़्यादा रिस्की है। एंड वो मुझे दिख रहा है आजकल नोटिफिकेशंस जब मैं देख रहा हूँ, लोग यहाँ पे टैग कर रहे हैं, बहुत बड़ी आपको मुसीबत में डाल सकता है। एंड मैं चाहूँगा कि आप सब लोग स्टॉप लॉस यूज़ करो यार, काफ़ी लोग नहीं कर रहे हैं एंड समझ रहे हैं कि स्पॉट में हमने थोड़ा सा लॉस ले लिया, कोई बात नहीं, फ्यूचर में वो लॉस बहुत ज़्यादा एडअप होता है, बहुत जल्दी एडअप होता है। तो ये एक टाइप की वार्निंग वीडियो फिर से आप फ्यूचर्स को देख लो। मेरे मेरा लॉस होता है मैं दिखा रहा हूँ, प्रॉफिट हमने बहुत शेयर करा है, दिन में दो तीन बार हम प्रॉफिट शेयर करते हैं, लेकिन लॉस भी शेयर करना ज़रूरी है ताकि लोगों को पता चले कि फ्यूचर्स में केवल प्रॉफिट नहीं होता है एंड लॉस भी कितना बड़ा हो सकता है, अचानक से हो सकता है एंड इवन एक्सपीरियंस के बावजूद आपको हो सकता है। जो ये ऊपर पंप आया था इसका ऑलमोस्ट नो, नो चांस था, मैनिपुलेटिव पंप है ये, एंड उसके लिए भी हम प्रिपेयर करते हैं स्टॉप लॉस लगा के, वरना इस जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। एंड उसके बाद भी हमने एक्स्ट्रा मेजर लिया था कि अगर इस पर एक फेक पंप ला के इसको ऊपर इसको लगा के बच सकते हैं उससे। तो please use stop loss and trade safely. ये एक लेसन था जो फ्यूचर्स करते हैं उन्हीं के लिए था, sorry but that is it. Do like the video अगर आपको अच्छी लगी एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को if you enjoyed it. Bye bye.